नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं freepik की। मैंने इससे पहले भी एक वीडियो बनाया था जिसमें हमने freepik से इमेजेस आप कैसे ले सकते हैं या फिर वहाँ पर कुछ अदर आइकॉन्स वगैरह हैं उनको कैसे ले सकते हैं और उन पर आपको कॉपीराइट या फिर इस तरह का कोई इशू आने वाला है क्या, इस बारे में हमने बात की थी। लेकिन कुछ क्वेश्चंस भी थे लोगों के, तो हमें लगा कि क्यों ना एक बार फिर से freepik पर एक छोटा सा वीडियो बनाया जाए। तो सबसे पहले हम freepik को ऑन करेंगे, वेब पोर्टल पर जाकर freepik वेबसाइट को खोलेंगे और ये भी देखेंगे कि 2024 में इसमें कौन-कौन से चेंजेस हुए हैं, क्या कुछ नया ऐड हुआ है। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, AI का जो टूल है वो लगभग सभी ने अपने जो टूल्स हैं या जो उनका पैनल है उस पर ऐड कर रखा है। तो ठीक वैसे ही आपके जो freepik की वेबसाइट है इस पर भी AI जनरेटेड images आपको मिल जाएंगी। प्लस इसमें कुछ नया एक पिकासो का एक जो टूल है वो ऐड हुआ है, उसके द्वारा भी आप इमेज को जनरेट कर सकते हैं। हम फटाफट freepik पर जाते हैं और फिर उसमें समझने की कोशिश करते हैं इन सारी चीज़ों को। तो सबसे पहले हम freepik यहाँ पर डालेंगे और ये हमारी freepik डॉट कॉम की वेबसाइट हमारे पास खुल गई। तो इसमें यहाँ पर लिखा है, नीचे आप देखेंगे ये तो यहाँ पर आप क्या इसमें साइन अप या साइन इन आप चाहें तो कर सकते हैं। साइन अप अगर आपने कर रखा है तो साइन इन कर सकते हैं। साइन इन करने के बाद इसमें देख रखा है आपने, जब अगर आप फर्स्ट फर्स्ट टाइम आप इसको यूज़ कर रहे हैं, पहली बार यूज़ कर रहे हैं, तो साइन अप करना आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि साइन अप करने के बाद आप 10 free images daily download कर सकते हैं जिनको आप अपने काम में ले सकते हैं। तो इसलिए अगर आपके जीमेल पर अकाउंट है तो आप सीधा जीमेल से यहाँ पर आप साइन अप कर सकते हैं और फिर उसको आपके लिए यूज़ करना इजी हो जाएगा। मैंने यहाँ पर इसमें लॉगिन कर रखा है तो मैं यहाँ पर कंटिन्यू कर देता हूँ बस। और ये मैंने अपनी एक जो लिंक है, जो जी जीमेल आईडी है हमारी, उससे हमने इसको लॉगिन कर लिया है। तो ये हमारा लॉगिन हो गया है। इसमें आपके पास यहाँ पर देखेंगे तो ये में ये वेक्टर का इमेज आपको टैब मिलेगी, बटन मिलेगा, फिर फ़ोटोज़ का मिलेगा। अब यहाँ पर AI इमेज का एक अलग से ऑप्शन इन्होंने न्यू करके डाल दिया है, तो ये भी मिल जाएगा आपको। वीडियोस, पीएसडी और मोर में अगर आप जाएंगे तो मोर में यहाँ पर कुछ नई चीज़ें ऐड हुई हैं। क्रिएटिविटी में पिकासो है, मॉकअप जनरेटर है, डिज्नी है, इस तरह के कुछ टूल भी यहाँ पर आए हैं।
तो सबसे पहले हम बात करते हैं free images की। तो हाई क्वालिटी फ़ोटोज़ अगर आपने कोई भी फ़ोटो आप यहाँ पर चाहते हैं तो आप सिंपली यहाँ पर आपको टाइप करना होगा कि मान लीजिए हम डालते हैं फ्लावर्स, फ्लावर्स हमने एक बार फ्लावर्स यहाँ पर डाल दिया, हमारे सामने इस तरह की ये इमेजेस आ गई। यहाँ पर हम फ़ोटो देख रहे हैं फ्लावर्स के, तो हम फ़ोटो पर क्लिक कर देंगे तो ये हमारे पास फ्लावर्स की फ़ोटो आ जाएंगी। जिनमें से आप यहाँ पर आएँ तो यहाँ पर लेफ़्ट साइड में आपको यहाँ पर दो ऑप्शन मिल जाएंगे। नीचे लाइसेंस में जाएंगे, लाइसेंस में जाएंगे तो नीचे यहाँ पर आपको एक फ्री का ऑप्शन मिलेगा, दूसरा एक बटन मिलेगा प्रीमियम का। तो अगर आप इसको प्रीमियम वर्जन इसका लेना चाहते हैं तो इसमें प्राइसिंग दे रखे हैं। आप इस पर जब होम पेज पर जाएंगे तो यहाँ ऊपर कॉर्नर में आपको ये, ये देखिए प्राइसिंग का दिख रहा है, तो यहाँ पर आप क्लिक करके इसकी प्राइसिंग देख सकते हैं। प्रीमियम आप यूज़र बन जाएंगे तो आपको बहुत ढेर सारी इमेजेस मिल जाएंगी। कुछ नई चीज़ें हैं जो आपको फ्री यूज़ में यूज़र को नहीं मिलती हैं, लेकिन अगर आप प्रीमियम मेंबरशिप ले लेते हैं तो उसमें आपको सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। फ़िलहाल हम फ्री की बात कर रहे हैं तो हमें फ्री पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप फ्री कर, पर क्लिक करेंगे तो ये इमेजेस फ़िल्टर होके आपके पास आ जाएंगी और यहाँ पर आप देखेंगे इमेजेस 91.85 के, मतलब इक्यानवे हज़ार आठ सौ पचास इमेजेस यहाँ पर कलेक्शन में आपको दिखाई दे रही हैं। इनमें से आप कोई भी इमेज यहाँ से आप ले सकते हैं और अपने काम के लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले हम यहाँ पर थोड़ा स्क्रॉल करते हैं और हम देखते हैं कि आप किस तरह की इमेज को इस्तेमाल करना चाहते हैं। तो मान लीजिए आप कुछ इस तरह का इमेज या बैकग्राउंड लेना चाहेंगे तो इस पर आप सिंपली क्लिक कर दीजिए। क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा, जहाँ आप देखेंगे तो फ्री लाइसेंस आपको दिखा रहेगा। मोर इन्फो में जाएंगे तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें for commercial and personal you project के लिए आप यूज़ कर सकते हैं, ऑन डिजिटल और प्रिंटेड मीडिया के लिए यूज़ कर सकते हैं, for an unlimited number of times and without any time limit from anywhere in world to make modification and create derivatives work. तो ये कह रहा है कि आप पर्सनल या फिर कमर्शियल यूज़ के लिए भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको मॉडिफाई करके आप क्रिएटिव डेरिवेटिव्स के तौर पे इसमें वर्क भी कर सकते हैं और कई बार आप इसमें डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंटेड मीडिया के लिए कर सकते हैं और दुनिया में कहीं पर भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और एट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड है यहाँ पर। एट्रीब्यूशन क्या होता है, आपको ये बताना होगा कि ये इमेज आपने कहाँ से ली। तो आप यहाँ पर how to attribute पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने लिख के आ जाएगा कि एट्रीब्यूट कैसे करना है आपको।
वेब पर। For example website, social media, blogs, e book, newsletter, इन पर अगर आप डालना चाहते हैं तो कॉपी करना है इस लिंक को और आपने सिंपली वहाँ पर पेस्ट कर देना है, कर देना है। यहाँ पर दे रखा है image by Lectus on Freepik, तो इसको अगर सिंपली कॉपी करके वहाँ पेस्ट करेंगे तो वो यहाँ पर आ जाएगा। वीडियो में आपको किस तरह से देना है, paste the link in the properties area of the video description. तो हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन, मान लीजिए youtube का कोई वीडियो आप बना रहे हैं, जैसे youtube वीमो पर दे रखा है, तो डिस्क्रिप्शन में आपको ये देना होगा image by Lectus on Freepik. तो इतना करने से आपको कोई भी राइट संबंधी कोई दिक्कत नहीं आएगी। आपने इसमें जेपीजी आपको मिल जाएगा। एडिट कैसे करना है यहाँ पर इन्होंने दे रखा है, तो इसके लिए आपको AI की फ़ाइल या फिर पीएसडी फ़ाइल यहाँ पर मिल जाती है, तो वहाँ पर कर सकते हैं। ऑनलाइन एडिट करना है तो यहाँ सिंपली क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप ऑनलाइन कर एडिट कर सकते हैं। फिलहाल सिंपली आप जब इसको डाउनलोड करेंगे तो यहाँ प्रीमियम का ऑप्शन भी आपको मिल जाएगा, लेकिन हम फ्री यूज़र हैं तो फ्री कर सकते हैं। और यहाँ देख लें आपको स्मॉल, मीडियम, लार्ज हर तरह का और ओरिजिनल साइज़ भी आपको मिल जाएगा। आप जिस साइज़ में भी इसको डाउनलोड करना चाहें वहाँ पर सिंपली आप क्लिक कर देंगे तो ये इमेज आपके पास इस तरह से डाउनलोड हो जाएगी। ये देखिए मैंने आपको डाउनलोड खोल दिया और यहाँ पर आप देखेंगे तो ये इमेज आपके पास डाउनलोड होके आ गई और फुल रेजोल्यूशन में आपको मिलेगी इमेज और इसका यूज़ आप इजीली कर सकते हैं। बस एट्रीब्यूट करना आपको ध्यान रखना है, वो आप कर सकते हैं। एडिट ऑनलाइन मैंने इसका कभी यूज़ नहीं किया है, लेकिन फिर भी अगर आप चाहें तो यहाँ पर इसको एडिट कर सकते हैं। मैंने फ़िलहाल एडिट ऑनलाइन पर क्लिक कर दिया है और इमेज एक बार हमारे सामने अगर आ जाती है तो उसके बाद हम इस पर देखते हैं किस तरह से काम कर सकते हैं। तो ये हम यहाँ पर आ गए हैं, देखते हैं एक बार यहाँ पर कुछ फ़िल्टर्स दे, प्रीसेट्स वगैरह दे रखे हैं। ये देखिए यहाँ पर क्लिक करते ही आपका जो प्रीसेट है वो चेंज होता जाएगा और ये भी बहुत अच्छा टूल है आपके लिए। आप चाहें तो यहाँ से चेंज करके सिंपली यहाँ से डाउनलोड भी कर पाएंगे। नीचे आएंगे तो ड्यूटोन है, यहाँ पर ड्यूटोन भी आप यूज़ कर सकते हैं। जिस तरह का टोन आपको पसंद आएगा उस टोन में भी आप ऐसा काम कर सकते हैं। फ़िलहाल हम यहाँ पर आ गए और यहाँ पर अगर आप आते हैं और यहाँ पर इसको कॉन्ट्रास्ट या ब्राइटनेस वगैरह बढ़ाना या कम करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। सैचुरेशन है यहाँ पर, वो भी आप कर सकते हैं। कंट्रास्ट थोड़ा ज़्यादा करना है या कम करना है तो वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर कर पाएंगे। रिमूव बैकग्राउंड का ऑप्शन भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा। क्लिक करते ही यहाँ पर देखिए आपका बैकग्राउंड रिमूव होना चाहिए। फ़िलहाल एक बार हमने क्लिक कर दिया है, ये अभी प्रोसेसिंग में दिखा रहा है, देखते हैं कि क्या होता है यहाँ पर। तो ये देखिए इस तरह से आपका बैकग्राउंड रिमूव हो गया है। इमेज इमेज आपके पास यहाँ पर आ गई है। आप चाहें तो कोई दूसरा बैकग्राउंड ले सकते हैं और चाहें तो आप इसको इस तरह से भी यूज़ कर सकते हैं। रिप्लेस की जगह पर आप नया ले सकते हैं। यहाँ पर फिर आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो ये मैंने आपको एडिट करना बताया, यहाँ पर एडिट भी कर सकते हैं। इस तरह से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। जैसा कि किसी का क्वेश्चन था कि उसमें कुछ फ्लैग्ड करके आ रहा है, लेकिन मुझे यहाँ पर कहीं पर फ्लैग्ड वाला कोई ऑप्शन नहीं मिला है।
तो आप एक बार स्क्रीनशॉट वगैरह अगर आपका है तो आप वो दे सकते हैं, तो हम इसको चेक करके आपका इसका रिप्लाई कर पाएंगे ईजिली। AI जनरेटेड की अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्लिक करेंगे, एक्सक्लूडेड AI जनरेटेड आपका आ रहा है। हम फ़िलहाल एक बार होम पर आने की आ जाते हैं, ये AI इमेज पर, एक्सप्लोर AI इमेज पर क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर हम क्लिक करके देख लेते हैं, देखें क्या आ, हमारा आता है। हम चाहते हैं आ कार, एक मिनट, यहाँ पर क्लिक कर देते हैं हम, तो आप टाइप करते हैं a car is running on the road with bike. तो यहाँ पर हमने सर्च कर दिया और क्लिक कर दिया तो ये इमेज को जनरेट करेगा। जैसा भी आपने डाल रखा है तो उस तरह से ही जनरेट करने की आपको कोशिश करेगा और इस तरह से आपके सामने वो बाइक राइडर या फिर कार वाली इमेजेस आपके पास आ जाएंगी। प्रीमियम ऑप्शन है, उसमें कुछ आपको एक्स्ट्रा फीचर्स मिल जाएंगे। जैसे अभी मैंने देखा यहाँ पर कि जब मैंने ये डाला इसमें आकार अस, अच्छा कुछ शायद टाइपिंग मिस्टेक हो गया, टाइपिंग एरर हो गया, आकार फिर से करके देख लेते हैं, a car running on the road with bike, search करके देखते हैं। तो ये देखिए, ये आ, मैंने टाइप किया यहाँ पर a car running on the road with bike. तो इसमें देखिए जो हमारे पास इमेजेस आ रही हैं इसमें सिर्फ बाइक को दिखा रखा है इन्होंने, लेकिन जैसे ही नीचे आएंगे और यहाँ पर आपके पास जो प्रीमियम इमेजेस आ रही हैं कुछ, उनमें आपको ये दिख रही है बाइक और कार दोनों साथ में। अदरवाइज़ यहाँ पर आपके पास कहीं कार है तो कहीं बाइक है। तो आप देख सकते हैं इसमें जिस तरह की इमेजेस आपके काम की हो तो उसको आप कर सकते हैं। यूनिक इमेज होगी, यहाँ पर आप फ्री वाली इमेज पर क्लिक करें और सिंपली यहाँ से साइज़ जो है वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। प्रीमियम पर जाकर भी कर सकते हैं। हम यहाँ पर ओरिजिनल साइज़ देख लेते हैं डाउनलोड करके, और ये देखिए यहाँ पर डाउनलोड हो गया। बस एट्रीब्यूट आपको देना है इमेज बाय freepik, इतना आपने टाइप कर देना है और इस तरह से आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर AI जनरेटेड इमेज आपको बहुत ढेर सारी मिल जाएंगी, मिलियंस में इमेजेस यहाँ पर हैं जिनको आप अपने काम के लिए यूज़ कर पाएंगे ईजिली विदाउट एनी रेस्ट्रिक्शंस। बहुत से लोगों के क्वेश्चन आते हैं कि अगर हम YouTube पर इसको इस्तेमाल करते हैं तो कहीं कॉपीराइट तो नहीं आएगा। जैसा अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया कि अगर आप YouTube में वीडियो में इनका इमेजेस का यूज़ करते हैं, कहीं पर भी यूज़ करते हैं, तो उसके लिए फिर आपको एट्रीब्यूट करना होगा। नीचे डिस्क्रिप्शन का जो कॉलम आपका आता है जहां डिस्क्रिप्शन आप वीडियो के बारे में लिखते हैं, वहां पर आपको मेंशन करना होगा इमेज बाय freepik. तो इस तरह से आपने यूज़ कर सकते हैं इस इमेज को बिना किसी रेस्ट्रिक्शंस के। इसमें एक बहुत एक नया ऑप्शन आया है और वो भी मैं आपको दिखाता हूँ और वो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊँगा। यहाँ पर आप जाएंगे तो ये बहुत सारे नए ऑप्शन हैं। इसमें एक ऑप्शन बहुत ही काम का है और वो उसके बारे में हम अपने नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे।
आज के वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। आशा करता हूँ आज मैंने जो कुछ बताया है आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा। फिर भी आपका freepik से संबंधित कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट में आप बता सकते हैं, उसका जवाब देने की पूरी कोशिश की जाएगी। आज के वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे ही किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।